अब आज की इस वीडियो के अंदर हम दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तान वर्सेस यहाँ पर नीदरलैंड के बीच में होने वाले वर्ल्ड कप 2023 के दूसरे वनडे मुकाबले के बारे में, जो कि खेल जाएगा दोपहर के दो बजे। तो आइए दोस्तों जानते हैं क्या कुछ रहेगी हमारी ड्रीम इलेवन टीम। दोस्तों इन दोनों ही टीमों की तरफ से वे कौन से खिलाड़ी जो कि इस मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपको अपनी टीम में लेना चाहिए, जो कि बल्लेबाजी हो चाहे वो गेंदबाजी हो, आपको दोनों तरफ से पॉइंट देने की क्षमता रखते हो। हम दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में दोनों ही टीमों के प्लेयर वाइज एनालिसिस, एक एक खिलाड़ी के बारे में इन डेप्थ जान के चलेंगे, भाई क्या कुछ रहता है, उनका रिसेंट फॉर्म, बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला है, रिकॉर्ड्स क्या रहने वाले हैं, वो सारी चीजें देखने के बाद बेहतर से बेहतर कॉम्बिनेशन और बेहतर से बेहतर आप टीम बना पाए इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मेरे भाई एक चीज का आप लोग जरूर ध्यान रखना, अभी जो हम इस वीडियो में टीम बना रहे हैं वो सिर्फ एक डेमो टीम रहेगी, फाइनल टीम नहीं रहेगी। से वीडियो करते हैं स्टार्ट, बात कर लेते हैं अपने मैच के बारे में। देखो पिच रिपोर्ट से मैं स्टार्ट करता हूं, ध्यान से देखना। पिच की बात कर लेते हैं। देखो पाकिस्तान वर्सेस यहाँ पर नीदरलैंड के बीच में मैच होने वाला है। मैच टाइमिंग की बात करें दो बजे मुकाबला खेला जाएगा। हम वेन्यू यानी स्टेडियम की बात कर लेते हैं, कौन से ग्राउंड पर यह मैच होगा, तो राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम यानी कि हैदराबाद में आपको मुकाबला देखने को मिलने वाला है। अब देखो मेरे भाई इस पिच की खासियत क्या है, तो बैटिंग ट्रैक है जहां पर बल्लेबाजी बहुत शानदार होती है। दो सौ अस्सी का एवरेज स्कोर है, तो आप मान के चलना पाकिस्तान की टीम अगर पहले बैटिंग करती है दो सौ सत्तर से लेकर दो सौ नब्बे के बीच में आपको स्कोर देखने को मिल सकता है। लेकिन वही मान के चलो नीदरलैंड की टीम पहले बैटिंग करती है, थोड़ा कम स्कोर आपको देखने को मिलेगा। अब एक चीज और ध्यान देना, फास्ट बॉलर के लिए सपोर्टेड पिच है, यानी फास्ट बॉलर आपको यहाँ पर मैक्सिमम विकेट निकालते नजर आते हैं। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, देखो लास्ट के सात ओडीआई के मुकाबले खेले गए, इसी पिच पर खेले गए थे, इसी ग्राउंड पर खेले गए थे, तो जो सात मुकाबले खेले खेले गए थे वहां पर पंचानवे विकेट गिरे। अब पंचानवे में से चौंसठ विकेट निकाले हैं फास्ट बॉलर ने और स्पिनर ने केवल इकतीस विकेट निकाले। यानी आप नोटिस कर सकते हो भाई दो रेशियो वन, यानी कि दो विकेट निकाल रहे हैं फास्ट बॉलर तो एक विकेट निकाल पा रहे हैं स्पिनर, तो ये भी ध्यान देना। यानी फास्ट बॉलर के लिए मूवमेंट है सेकंड इनिंग में अपनी टीम में स्पिनर को ट्राई करना। अब यहाँ पर नोटिस करना, अगर आपको स्कोरिंग पैटर्न देखना है, दो सौ का स्कोर मतलब दो सौ से नीचे का स्कोर अभी तक नहीं बना है। सात मुकाबले जो खेले गए उसमें से तीन बार स्कोर दो सौ से लेकर दो सौ उनचास के बीच में रहा, एक बार यहाँ पर दो सौ पचास से लेकर दो सौ निन्यानवे के बीच में, और यहाँ पर तीन सौ प्लस का आंकड़ा तीन बार हुआ है। तो आप सोच सकते हो अच्छी खासी स्कोरिंग गेम आपको देखने को मिलेगा। आगे बात करते हैं, यहाँ पर बात करेंगे पाकिस्तान की टीम की possible playing eleven with batting order को जान लेते हैं। आखिर में कौन सा बल्लेबाज कहां पर खेलता है, क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहेगी, रिसेंट फॉर्म क्या रहने वाला है, किसका फॉर्म अच्छा है, ये सारी चीजों को नोटिस कर लेते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं पाकिस्तान की टीम की बैटिंग ऑर्डर के बारे में। देखो फखर जमान आपको ओपन करेंगे इमामुल हक के साथ में, नंबर तीन पर आएंगे बाबर आजम, नंबर चार पर मोहम्मद रिजवान जो कि विकेट कीपिंग करते हैं, स्टंपिंग कैचिंग के पॉइंट देंगे। सलमान अली आगा खेलेंगे नंबर पांच पर, इफ्तिकार अहमद नंबर छह पर, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, शाहीन शाह अफरीदी, हरीस रऊफ एंड हसन अली आपको खेलते दिखेंगे। अब देखो हसन अली खेल रहे हैं तो इनकी टीम में ऑलरेडी तीन पेसर्स, तीन फास्ट गेंदबाज हो गए। आपको आपको बता दूं, देखो यहाँ से ना पाकिस्तान के रिसेंट फॉर्म इनके नाम के आगे लिख दिया गया है। फखर जमान का फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है, ट्वेंटी में स्कोर कर रखा है। इमामुल हक अच्छा कर सकते हैं, सामने कमजोर टीम है। बाबर आजम अच्छा खेल सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, कैप्टनसी वीसी के बेहतरीन चॉइस। नब्बे की पारी खेली लास्ट मुकाबले में, उससे पहले अस्सी की पारी, उनतीस की पारी, दस की पारी, सत्रह की पारी, तो इस तरीके से आप लोग रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। मोहम्मद रिजवान ने दो अच्छी पारियां खेल रखी है, आप नोटिस करोगे तीन पारियां अच्छी खेल रखी है, इन पर ध्यान देना। तो ऊपर के तीन बल्लेबाज बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसमें से इमामुल हक, बाबर आजम, रिजवान, ठीक है। इसी के अलावा इफ्तिकार अहमद अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो अपने टीम में आप ट्राई कर सकते हो, बैटिंग पीछे तो अच्छी खासी हिटिंग करते नजर आएंगे।
शादाब खान आपके लिए मस्ट पिक रहेंगे, इनके तीनों पेसर्स को अपने टीम में जरूर शामिल करना, विकेट टेकर्स हैं, विकेट निकालते हैं, सामने वाली टीम कमजोर है। अब देखो इनकी टीम से बात करते हैं पचास ओवर का गेम में कौन कितने ओवर की बॉलिंग करेगा, तो तीन फास्ट गेंदबाज जिनके कंफर्म है तीस ओवर। इसी के अलावा शादाब खान पूरे दस ओवर की बॉलिंग करेगा, चालीस ओवर तो हो गए, लेकिन जो बच गए दस ओवर ना, या तो नवाज और इफ्तिखार अहमद आपस में बांटते हुए नजर आएंगे। इसी के अलावा अगर बॉलिंग करना होगा किसी को तो एस अली को, मतलब सलमान अली आगा को एक आध ओवर की बॉलिंग दे दी सकती है, बट उतना चांसेस नहीं है। तो यहाँ पर आपको चार गेंदबाज जो कि अच्छी बॉलिंग करते दिखेंगे, चालीस ओवर कंप्लीट, लेकिन दस ओवर जो बच गए ये दोनों आपस में बांटते हुए नजर आ सकते हैं। आगे बात करते हैं, अगर आपको इनके भी हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखना है, कैसे देखना है, फखर जमान एज ओपन करेंगे ओडीआई के मैच में अभी तक अठहत्तर मैचेस खेले, जहां पर इनका बत्तीस सौ बहत्तर रन है पैंतालीस के एवरेज से। यहाँ पर बात करेंगे इमामुल हक की, ध्यान देना पचास का एवरेज, बाबर आजम का अंठावन का एवरेज है, मोहम्मद रिजवान का छत्तीस का एवरेज। बात करें किसी ऑलराउंडर की तो शादाब खान की हम बात कर लेते हैं, चौवन मैचेस खेले अभी तक, जहां पर सात सौ चौंतीस रन, छब्बीस का एवरेज स्कोर, तिरासी विकेट भी निकाल रखा है। तो इस तरीके से आप चाहो तो एक बार इनका हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड रीड कर सकते हो। आगे बात करते हैं नेदरलैंड की टीम के बारे में। देखो मेरे भाई, बात कर लेते हैं नेदरलैंड की टीम की बैटिंग ऑर्डर के बारे में, रिसेंट फॉर्म को देख लेते हैं, रिकॉर्ड्स को देख लेते हैं और सारी इंफॉर्मेशन को यहाँ पर ले लेते हैं। पहले बात कर लेते हैं नेदरलैंड की टीम की बैटिंग ऑर्डर के बारे में। विक्रमजीत सिंह ओपन करेंगे, मैक्सो डाउड के साथ में डब्ल्यू आएंगे वरसी आपको नंबर तीन पर, वेस्टे लीडर आएंगे नंबर चार पर। इनके टीम के बेहतरीन ऑलराउंडर, कैप्टनसी वीसी के बेहतरीन चॉइस। हालांकि सामने पाकिस्तान की टीम है बट अच्छा करते दिखेंगे, कैप्टनसी वीसी के बेहतरीन चॉइस रहेंगे। अकरमन आपके लिए बेहतर रहेंगे, स्कॉट इवर्ट आपके लिए बेहतर रहेंगे, आरबे मरवे आपके लिए बेहतर चॉइस रहने वाले हैं। अब देखो इनके नाम क्या कहना, मैंने इनका रिसेंट फॉर्म लिख दिया तो आप यहाँ पर नोटिस करना। लेकिन हम बात कर लेते हैं इनकी टीम की mainly important bowler, important player की। तो यहाँ से ना देखो, आप चाहो तो अपनी टीम में मैक्सो डाउट को रख सकते हो, भरोसेमंद बल्लेबाज, टेक्निकल बल्लेबाज है, बट यहाँ पर पाकिस्तान की टीम जो ओपनर बॉलर है, जो अच्छी खासी विकेट टेकर बॉलर है, विकेट निकालते हैं। मैं ऊपर के तीन बल्लेबाजों को अपनी टीम में लेने के लिए राय नहीं दूंगा आपको। बात करेंगे बेस्ट लीडर को अपनी टीम में लीजिए, अकरमन को अपनी टीम में लीजिए। इसी के अलावा अगर आपको रिस्क लेना है तो स्कॉट इवर्ट को अपनी टीम में जरूर रखना, बहुत अच्छा खिलाड़ी है, कंटिन्यूसली आपको रन बना के देगा, स्टंपिंग कैचिंग के पॉइंट देगा और विकेट तो जल्दी गिरेंगे, आप ये लिख के ले लो, क्योंकि पाकिस्तान के सामने के बॉलर जो है ना बहुत विकेट टेकर बॉलर विकेट निकालते हैं। बात करेंगे बॉलिंग सेक्शन से, लॉगन वैन आपके लिए बेहतरीन बॉलर रहेगा। इसी के अलावा आप चाहो तो यहाँ पर आरवे मर्वे को अपनी टीम में लेना मत भूलना, इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर हम बात करें इनकी टीम की बॉलिंग इन्फॉर्मेशन की, ध्यान से देखना पचास ओवर का गेम में कौन कितने ओवर की बॉलिंग करेगा। तो देखो बेस्ट लीडर आपके लिए पूरे ओवर की बॉलिंग करेगा, दस ओवर की कंप्लीट बॉलिंग करेगा। साथ ही साथ आपको बॉलिंग करते दिखेंगे आरवे मरवे, लॉगन वैनब्रिक, ये आपको पूरे ओवर की बॉलिंग करते दिखेंगे। बाकी बात करते हैं प्योर मकरीन का, यहाँ पर आर खान का, और यहाँ पर आपको दिखेंगे अस्सी आक्रमण। तो ये आपस में बांटते हुए नजर आएंगे। अगर मैं बात करूँ प्रॉपरली पांच बॉलर की, तो आप यहाँ पर मान सकते हो बेस्ट लीडर को, यहाँ पर मान सकते हो आरवे मरवे को, लॉगन वैनब्रिक को, पॉल विक्रीन को एंड यहाँ पर आर खान को। ये इनके पांच मेन बॉलर है। लेकिन अगर आपको बता दूं किसी को बॉलिंग करना होगा पार्ट टाइम, तो आक्रमण आपको बॉलिंग कर सकता है। अगर सामने टीम में लेफ्ट हैंडर हो तो आपको बॉलिंग करते दिखेगा, ऑफ स्पिनर है तो आपको बॉलिंग करेगा। विक्रमजीत सिंह कभी कभार बॉलिंग डाल जाता है, तो ये भी ध्यान देना। आगे बात करते हैं, देखो अगर आपको इनके भी हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखना है तो आराम से यहाँ पर रीड कर लीजिए। विक्रमजीत सिंह की बात कर लेंगे, पच्चीस मैचेस खेला जहां पर आठ सौ आठ रन, बत्तीस का एवरेज स्कोर, और देखो सात विकेट भी निकाल रखा मैंने आपको इसलिए बताया। यहाँ पर नोटिस करना, आप चाहो तो यहाँ पर हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड को रीड कर सकते हो, सभी प्लेयर का इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड अच्छा खासा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, बट ये कमजोर टीम के खिलाफ है। बट आपको जो मैंने प्लेयर बताया ना, यहाँ से आप नोटिस करना, बेस्ट लीडर अकरमन आपके लिए इंपॉर्टेंट, स्कॉट इवर्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट, आरवे मर्वे और लोगन वैन ये आपके पांच खिलाड़ी बहुत बेहतरीन रहने वाले हैं, इन्हीं पे आपको ध्यान देना है।
कर लेते हैं एक एक खिलाड़ी के बारे में हमने इन डेप्थ जाना। अब हम बात कर लेते हैं अपनी ड्रीम इलेवन की डेमो टीम की। देखो डेमो टीम में हमने क्या किया, विकेट कीपर सेक्शन से मोहम्मद रिजवान को लिया, बाबर हमारी टीम में रहेंगे, इमामुल हक हमारी टीम में रहने वाले, सदाब खान, बेसदे लीडे एंड सी अक्रमन को अपने टीम में शामिल किया। यहाँ पर देखो तीन इनके फास्ट गेंदबाजों को टीम में शामिल किया। लोगन वैन आपको बैटिंग बॉलिंग यानी ऑलराउंडर का रोल निभाएंगे एंड मरवे की जगह पे आप चाहो तो फखर जमान को अपनी टीम में शामिल कर सकते हो। इसी के अलावा आप चाहो तो स्कॉट इवर्ट को अपनी टीम में शामिल कर सकते हो। अब यहाँ पर नोटिस करना, कैप्टनसी मैंने बेसदे लीडो को दिया, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है, ये इस प्रकार के बॉलर ना कटर बॉल डालते हैं और मतलब बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं, स्लोअर डालते हैं, पीटते बहुत हैं बट विकेट लेके जाएंगे। अगर दो विकेट निकाल गए तो अच्छे चॉइस जाएंगे। और कैप्टनसी के लिए बैटिंग भी बहुत शानदार करते हैं, चाहे कोई भी टीम को ना बैटिंग बहुत अच्छी करता है बंदा। कैप्टनसी मैंने इनको दिया, बीसी मैंने इनको दिया। लेकिन अगर पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करती है, आप कैप्टनसी बाबर आजम को, बीसी आप इनको कर सकते हो, या फिर चाहो तो आप इमामुल हक को कैप्टनसी वीसी भी कर सकते हो, क्योंकि पाकिस्तान की टीम थोड़ी मजबूत है। अब यहाँ पर दोस्तों ये मेरी डेमो टीम है, फाइनल टीम तो नहीं है। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दिया है, तो वहां से जाकर जुड़ जाना। और इसी मैच में आपके लिए छत्तीस रुपये का फ्री मैच रहेगा, तो आ जाना, जुड़ जाना। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको लिंक दिया है, टेलीग्राम पर आ जाना, फाइनल टीम आपको वहीं पर देखने को मिलेगी। लिंक वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दे दिया है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे।